मस्ते दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप लोग का इस वीडियो में और आज इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगी कि एक सामान मैंने मंगाया है आनलाइन और बहुत ही अच्छी सामान है वो अपने बगिया के लिए मंगाया है पहली बाद यह है ग्रोबर्स और चली मैं इसे निकाल के दिखाती हूँ देखे यह ग्रोबएग है पोधा लगाने के लिए और यह 12 बाई 12 इंच का ग्रोबएग है चार ग्रोबएग मैंने खोल लिया है और इसकी लंबाई और चर्ड़ाई 12 बाई 12 इंच है मतलब जितना ही लंबा है उतना ही चोड़ा है तो ऐसा क्रूबैक बहुत ही अच्छा होता है कोई भी पौधा आपको लगाना है तो और इसकी लाइब भी काफी होती है इस पाट के अपेच्छा तो ये बहुत ही सस्ता भी है और अच्छा भी है तो 10 पीस इसमें मिला मुझे चार वहां पर है और पांच छे साथ आठ नौ दस मतब दस पीस मुझे डिलोरी चार के साथ चार सो पैसेट रूपे में मिला तो अच्छा है और इसमें मैं लगाऊंगे धेर सारे पौधे भीरे भीरे लगाऊंगी और जब भी लगाऊंगे मैं आपसे सेयर करूंगी तो द बना हुआ है चारों तरफ किनारे किनारे और यदि कम ड्रीनेज होल होगा तो मैं अपने से बना लूंगी इसमें क्योंकि ड्रीनेज होना बहुत ही आवश्यक है नहीं तो इक्ष्रा पानी बाहा नहीं निकलेगा तो पौधे खराब हो जाएंगे तो इस तरह से ग्रो में तो उसके लिए लंबा और चोड़ा ग्रो बैग भी आता है मार्केट में या आनलाइन भी आप ले सकते हैं यह ग्रो बैग जो होता है वो बहुत ही हलका होता है छट पर ये दिया पौधे लगा रहे हैं सबजिया लगान ना चाहते हैं या लगा रहे हैं तो इस तरह का ग्रो बैग सबसे अच्छा होता है हलका भी होता है और काफी दिन तक चलता है खराब भी नहीं जल दी होता क्योंकि यहाँ पर देखे यह पार्ट मैं जब मंगवाई थी तो एक पार्ट मुझे हंडेड रुपे में मिला था और मुस्की से 2-3 साल हुए है सारे के सारे पार्ट इसी तरह से खराब हो गए प्लास्टिक के पार्टे और यह देखिए ऐसा पार्ट तो कभी मत लीजिएगा जो की एकदम तली सटा हुआ हो नीचे क्योंकि ऐसे पार्ट में पौधे खराब हो जाते हैं मैं तो कहूंगी कि आप यदि गार्डेन बनाना चाहते हैं या बनाए हुए हैं ग्रो बैग में पौधा लगाना चाहते हैं तो आप ग्रो बैग ही ले ले यह आपको सस्ता भी मिलेगा और अच्छा भी रहेगा और इसे जब यूज नहीं करना है माली जी सीजनल प्लांट लगा रहे हैं और प्लांट सीजनल है खतम हो गया फ्रूटिंग करके सबजियां हैं तो इस ग्रो बैग को आप खाली करके रख भी सकते हैं फिर जब सीजन के अनुसार इसे फिर से यूज कर सकते हैं तो अच्छा है ये आप भी जोरूर से मंगवाएं और मैंने भी मंगवाया है और धीरी धीरी अब इसमें मैं प्लांट लगाऊंगी क्योंकि प्लांटेशन करना मुझे बहुत ही अच्छा लगता है और मैं चाहती हूँ कि आप भी मेरे साथ जुड़ें पौधा लगाएं प क्रमेंट में जोर से बताईएगा मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए टेक केर हैपी गार्डेंग